आरोपींना आवाहन करत आहे आपण निशस्त्र सर्व आरोप बँकेतील परिस्थिती नियंत्रणात आहे.
नाहर के सामने आई। रूही अग्नि के उड़ गए। होश हैरान रह गई। सोनी टीवी सीरियल मन सुंदर में आ चुका है। एक बहुत बड़ा ट्विस्ट। मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप भी जानते होंगे, रूही अग्नि का सच बाहर लाने के लिए कर रही होती है। एक बहुत बड़ी साजिश अग्नि के सच को लाने के लिए अपने जीवित होने की सच्चाई पर पर्दा डाल। अग्नि की सारी घटिया करतूत को वो सबके सामने लाना चाहती थी, लेकिन वो ऐसा कर पाने में असमर्थ हो जाती है। अग्नि की सच्चाई बाहर लाने के लिए उसे रचना पड़ता है। एक बहुत बड़ा साजिश दोस्तों, नाहर के सामने अग्नि आकार अपने जीवित होने की सच्चाई को सबसे वो बता देने वाली है। सच्चाई को बाहर आते देख अग्नि के पसीने छूटने लगे। रूही अपने आप बीती को इतने शातिराने अंदाज से वो सबसे बताती हैं कि अग्नि को बिना कुछ कहे ही सभी लोग अग्नि पर शक करने लगते हैं। अग्नि की सच्चाई खुद ब खुद बाहर आ जाने वाली है, क्योंकि अग्नि पहले से ही रूही के साय से इतनी डरी हुई होती है कि अपने सामने रूही को देखकर उससे सच छिप नहीं पाता है। दोस्तों, ये सब चाल उस दिन कामयाब करने की प्लानिंग रची गई है, जिस दिन अग्नि और नाहर की शादी होनी है। इन दोनों की शादी होने के दिन ही रूही अपनी बहन जूही के सहारे उस भूतिया रूप में अपने पहनावे ओढ़ावे को वैसे ही रखती हैं जैसे उसने पहले भी रखा होता है। जिस दिन अग्नि की शादी होने वाली है, उसी दिन रूही सबके सामने अग्नि की घटिया करतूत को बाहर लाने वाली होती है। अग्नि को डराने में रूही कामयाब हो जाती है। अग्नि इतनी डरी हुई होती है कि वो शादी वाले दिन नर्वस हो जाती है और एक ऐसी गलती कर बैठती है जिससे बिना कहे ही उसकी सारी सच्चाई बाहर आ जाती है। नाहर अग्नि की सच्चाई को जानकर शादी करने से इनकार कर देता है। रूही को देखकर ही नाहर अग्नि से शादी तोड़ने का सोच लिया होता है, लेकिन उसके सामने इतनी बड़ी सच्चाई खुल जाती है दोस्तों, जो अपने परिवार पर मुसीबत का पहाड़ बनकर रहे, उसे कौन अपने ही घर में रखना चाहेगा। अग्नि को सोनी यानी छोटी माँ हाथ पकड़कर घर से बाहर कर देती है और अपनी बहू रूही को स्वीकार कर लेती है। उसके बाद इस टीवी शो का पहला सीज़न पूरा हो जाता है।